Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं दोस्तों? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने कामों में मस्त और व्यस्त भी होंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है ये bougainvillea का प्लांट है और ये देसी वैरायटी है। तो देखिए इसमें कितना हैवी फ्लावरिंग हुआ है। तो इसका अब फ्लावरिंग करने का समय आ गया है। तो अभी ये फरवरी से लेकर इसका नवंबर तक फ्लावरिंग टाइम होता है। वैसे तो ये पूरा सालों भर फ्लावरिंग होता है। विंटर में भी अगर थोड़ा प्रूनिंग नहीं करते हैं तो ये फ्लावरिंग करते हैं। तो इसके बहुत सारे वैरायटी हैं दोस्तों। ये देखिए, ये येलो कलर का मेरे पास ये हाइब्रिड वैरायटी का है जो कि बहुत ही गुच्छे में फ्लावरिंग करता है। तो इस प्लांट्स को मैंने अभी जनवरी में ही ऐड किया है। और ये जो मेरा पिंक कलर का bougainvillea का प्लांट है वो मेरा चार साल पुराना है। ये एक परमानेंट प्लांट है जिसको एक बार अगर आप अपने गार्डन में ऐड करते हैं तो सालों साल आपके गार्डन में जाने का नाम नहीं लेता है। और इसको लगाना तो इतना आसान है कि अगर चाहें तो एक से हज़ारों प्लांट बना सकते हैं। इसको कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं। तो इस प्लांट्स को भी मैंने कटिंग से ही तैयार किया है और इसके कई सारे प्लांट मैंने तैयार किए हैं जो कि नीचे में भी लगा है। और ये छत पर भी देखिए दो प्लांट मेरा लगा हुआ है, ये एक ही कलर का। और यहाँ पर एक इस साल मैंने जो ऐड किया है वो येलो कलर का। तो दोस्तों वैसे तो ये कम केयर वाला प्लांट है, इसको बहुत कम ही केयर चाहिए, लेकिन अगर थोड़ी सी इसमें हम केयर कर दें तो ये फूल जो है ना ये गुच्छे में फूल देता है, पत्तियों से ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग होती है। तो इसकी केयर के लिए दोस्तों सबसे पहले तो इसको फुली सनलाइट चाहिए, यानी दिन भर की इसको जहाँ धूप लगे वहाँ पर इस प्लांट्स को रखिए, क्योंकि ये प्लांट्स धूप में रहने वाला है। तो धूप में रहने से इसमें बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। देखिए कितने ज़्यादा बंचेस में, तो सुबह से शाम तक जहाँ धूप आती है वहाँ इसको रखेंगे तो ये फ्लावर हमेशा खिलते रहता है। और दूसरी बात है दोस्तों कि इसमें हमें पानी की बहुत कम आवश्यकता पड़ती है। अगर हम इसमें पानी ज़्यादा डालेंगे तो ये पत्तियाँ ज़्यादा देगी और फूल कम देंगे। तो इसलिए ये जब पानी ख़त्म, जिसको ऊपर की लेयर जब सूख जाती है, बिल्कुल सूख जाती है, तभी हम इसमें पानी डालते हैं। ऐसे तो ज़मीन में अगर लगा रहता है तो वहाँ पानी नहीं भी देते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस प्लांट्स को। लेकिन गमले में, ताकि गमले में है छोटा सा छोटे से गमले में लगा रहता है, बारह से दस से बारह इंच के गमले में, तो उसमें पानी देना ज़रूरी रहता है। लेकिन जब ये प्लांट सूख जाए, मतलब इसकी मिट्टी सूख जाए, तभी ये पानी माँगता है। और ये प्लांट में पानी अगर दे देते हैं तो ये फूल खिलने लगता है। और इसको दोस्तों पिंचिंग करना ज़रूरी रहता है। अगर ये प्लांट का जो ब्रांच होते हैं वो बहुत लैगी हो जाता है। ये देखिए कटिंग से ही मैंने तैयार किया है और कितना लैगी सा हो गया है, तो उसको मैंने पिंचिंग नहीं किया। और इस प्लांट्स को देखिए दोस्तों हर जगह से मैंने पिंचिंग किया हुआ है। तो ये लैगी बनने से पहले अगर इसको पिंचिंग करेंगे तो एक तो ये प्लांट की शेप अच्छी रहती है और दूसरा ये बूसी बन जाता है और जब इसमें फ्लावरिंग करता है तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो इसको नवंबर में, क्योंकि इसका नवंबर तक इसमें फ्लावरिंग होने का ज़्यादा चांस रहता है, तो नवंबर में इसको अक्सर हम इसकी पिंचिंग सॉरी इसको प्रूनिंग कर देते हैं ताकि ये दो महीने, तीन महीने रेस्ट में रहे और जब इसमें ब्रांच निकले तो इस तरह का घना ब्रांच निकले और इसमें ढेर सारे फूल हो, पत्तियों से ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग हो। तो प्रूनिंग करना इसको बहुत ज़रूरी है। प्रूनिंग करने के लिए दोस्तों इसको हम किसी अच्छे कटर से इसकी प्रूनिंग करेंगे क्योंकि इसके जो ब्रांच होते हैं ना वो कटीले होते हैं और थोड़े मोटे मोटे होते हैं। तो इसको जब हम प्रूनिंग करते हैं तो तेज़ धार वाली हम कटर से ही इसकी प्रूनिंग करेंगे और इसको दोस्तों दस से बारह इंच के गमले में लगा सकते हैं। देखिए वो मेरा जो प्लांट है वो दस इंच का गमला है और ये जो प्लांट है ये बारह इंच के गमले के सीमेंट के गमले में मैंने लगाया है। तो आप इसको बोनसाई बनाने के लिए छोटे से गमले में भी लगा सकते हैं और ये मेरा बारह बारह इंच के गमले में लगा हुआ है। और प्लांट की साइज़ देखिए बहुत ही खूबसूरत और घना सा दिख रहा है, बिल्कुल गोल शेप में ले लिया है। तो इसको आप दोनों साइज़ के गमले में लगा सकते हैं। और दोस्तों इसकी मिट्टी की बात करें तो मिट्टी इसके लिए बहुत ही वेल ड्रेन चाहिए, बहुत ज़्यादा सख्त की मिट्टी ज़रूरत नहीं है। इसको मिट्टी के लिए देखिए इसमें पानी तो कम ही डालना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा अगर सूख जाता है तो इसकी पत्तियाँ थोड़ी सी मुड़ने लगती है। इसलिए पानी को एक जब ऊपर की लेयर जब पूरी सूख जाती है तभी पानी डालें। तो इस तरह की मिट्टी बनाएँ कि ताकि ये मॉइस्चर बना रख सके, ये प्लांट्स को मॉइस्चर बना सके। तो ये देखिए, ये मैंने सुबह ही पानी डाला है और मिट्टी बिल्कुल भुरभुरी से दिख रही है। तो पानी नीचे तक अभी पानी है तो इसलिए अभी हम आज पानी नहीं देंगे इसको, कल सुबह पानी देंगे फिर। तो एक मतलब अभी तो मौसम जैसा चल रहा है तो दोनों टाइम पानी डालने लायक है, लेकिन मैं इसमें एक ही टाइम पानी डालती हूँ। और इसके स्टेम देखिए कितने मोटे से हो गए हैं, बिल्कुल एक पेड़ जैसा बन गया है और वो एक लैगी सा प्लांट बन गया है। इसकी मिट्टी के लिए दोस्तों इसमें एक भाग कोकोपीट, एक भाग मिट्टी, एक भाग गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट और नीम खली थोड़ी सी मिला के मिट्टी इसकी तैयार करें। तो इस इस तरह की मिट्टी में ये प्लांट बहुत अच्छे से चलता है और बहुत जल्दी जल्दी इसमें खाद डालने की भी ज़रूरत नहीं रहती है। लेकिन दोस्तों अगर इसमें हम आ, महीने में एक बार या महीने दो महीने में एक बार हम इसमें Fertilizer डालते हैं तो हमारे प्लांट्स की ग्रोथ बहुत अच्छी हो जाती है। Bougainvillea प्लांट की Fertilizer के लिए दोस्तों मैंने ये तैयार किया है। देखिए ये Fertilizer है bougainvillea का, जो कि इसमें ऑर्गेनिक और केमिकल दोनों तरह के Fertilizer मिक्स है और ये हमारे प्लांट्स के लिए बहुत हेल्दी है और इससे फूल की फूलों की मात्रा को बहुत बढ़ाता है। तो कोई भी Fertilizer डालने के पहले प्लांट्स में हम उसकी मिट्टी को गुराई कर लें ताकि एक तो मिट्टी हल्की हो ही और दूसरा इसमें इसके रूट्स के पास एयर जा सके। और जो मिट्टी गीली अगर आती है तो गुराई करने से मिट्टी हल्की हो जाती है। तो इस तरह देखिए दोनों प्लांट्स की मिट्टी को मैं गुराई कर देती हूँ। मिटाई गुराई करना बहुत ज़रूरी होता है कोई भी प्लांट्स की मिट्टी को, क्योंकि वो उसके रूट्स के पास हवा पहुँचती है तो रूट ज़्यादा डेवलप होता है। और यहाँ पर देखिए मैंने ये Fertilizer ले लिया है ऑर्गेनिक और केमिकल वाले। तो इसमें दोस्तों ये है देखिए, बॉन मिल और ये इसमें डीएपी के दाने भी मिक्स हैं। तो ये मैंने नर्सरी से ही लिया था। इसमें बहुत तरह के केमिकल वाले Fertilizer ऐड हैं। तो ये हमारा बॉन मिल है और ये पोटास है दोस्तों। पोटास कोई भी प्लांट्स के रूट्स को बहुत हेल्दी रखता है। और ये हमारा चाय पत्ती है जो हम चाय पीकर फेंक देते हैं, उसको मैं बचा के रखती हूँ और धो के इसमें इस्तेमाल करती हूँ। तो ये तीन तरह के Fertilizer मैंने यूज किया है इसमें और तीनों को मिक्स करके दोस्तों इसको एक मिक्सचर में बनाऊँगी। और ये मिक्सचर मैं दो प्लांट्स के अकॉर्डिंग बनाई हूँ। तो सबसे पहले इसको मिला लेते हैं। तो ये पोटास, डीएपी और इसमें बॉन मिल है और चाय पत्ती की चाय पत्ती की जो सुखा के मैंने डाली है वो है। और देखिए प्लांट्स को मिट्टी को गुड़ाई कर लिया है हमने। और अब इसमें ये एक इसके अकॉर्डिंग दो दो मुट्ठी मैं डाल रही हूँ। तो अभी इसमें चम्मच से ही मैं डाल दे रही हूँ। तो दो दो मुट्ठी एक प्लांट से एक गमले में डालूँगी, क्योंकि ये मेरा बारह इंच का गमला है और वो गमला है वो दस इंच का गमला है, तो उसमें थोड़े कम डालूँगी और इसमें दो मुट्ठी मैं ये Fertilizer डालूँगी। तो इस तरह से डाल देते हैं दोनों में। हाथों से ही दोनों प्लांट्स में की मिट्टी में मैं डाल दे रही हूँ। देखिए ये भरपूर मिट्टी, भरपूर ये खाद मैंने इसमें डाल दिया है और अब इसमें हम पानी डाल देते हैं। तो पानी डालने में दोस्तों कोताही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जो खाद हम डालते हैं वो को उसको घुलने के लिए हमें पानी की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो पानी अभी भरपूर मात्रा में देंगे और वैसे भी गर्मी का समय है तो ये बहुत जल्दी पानी सूख जाता है। तो इस तरह देखिए ये मैंने Fertilizer भी डाल दिया है। अब इसमें करीब दो महीने तक इसमें को Fertilizer करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये खुद ब खुद इसमें फ्लावरिंग होता रहेगा। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बेल आइकन की घंटी होती है ना, उसे प्रेस करना मत भूलिएगा और एक कमेंट जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने कामों में व्यस्त रहें। बाय दोस्तों।